Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है मंगलवार के दिन का और तारीख है 26 दिसंबर। सुबह के इस वक्त अभी 9 बजे हुए हैं और मैं यहाँ पे लग गई हूँ घर की साफ़ सफाई करने में। और आज का दिन जो है ना बहुत मतलब ठंडा है, सुबह से ही काफ़ी ज़्यादा फॉग हो रखी है, बहुत ज़्यादा। अभी तो जैसे 9 बज गए हैं तो हल्की सी कम हो गई है, लेकिन धूप फिर भी नहीं है, हर जगह मतलब फॉग ही नज़र आ रही है। तो मौसम भी बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है और सारे काम की शुरुआत मेरा थोड़ा सा लेट से हो रहा है घर की साफ़ सफाई का, क्योंकि बच्चों की छुट्टियां शुरू हो गई हैं। तो बच्चे ना जैसे देर से सो कर के उठते हैं तो उनको नाश्ता वगैरह कराने के बाद ही मैं सारा घर का काम करती हूँ। तो फिर बच्चे क्या है ना कि जब एक बार नाश्ता कर लेते हैं तो फिर मैं आराम से अपने घर के सारे काम शुरू करती हूँ। तो यहाँ पे 9 बजे से मैं आज शुरू कर रही हूँ और आज मैं 3 घंटे में अपना सारा काम ख़त्म करने का मैंने टारगेट रखा हुआ है। तो 9 बजे से लेकर के 12 बजे तक में देखिए मैं क्या-क्या कर लेती हूँ, क्योंकि ठंड है ना तो इस टाइम पे कोई भी काम करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में ना आलस भी आता है कि हम ये काम करें या ना करें, लेकिन सुबह का जो साफ़ सफाई का काम है ये तो करना ही पड़ेगा। तो देखिए अभी ना मैंने किचन से ही शुरुआत की है आज। पहले तो मैं चाय पी हूँ और चाय पीने के बाद फिर मैं लग गई थी, तो सारा जो रात का बर्तन था वो सब मैंने सेट किया है। और आपने देखा ही है किचन में कितना ज़्यादा सामान मेरे फैला हुआ था। सुबह नाश्ता जब मैं बनाती हूँ ना उसके बाद यही हाल हो जाता है किचन का। और फिर उसके बाद जो भी बचा हुआ खाना वगैरह खाली करके मैंने बर्तन को बाहर रख दिया है और किचन प्लेटफॉर्म को मैंने फटाफट से साफ़ कर लिया है। और किचन प्लेटफॉर्म को साफ़ करने के बाद फिर मैं आ जाती हूँ बाहर इस इस वाले रूम में। तो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा तो नहीं गंदा रहता, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत जो कपड़े होते हैं ना तो कपड़े इधर उधर खिसक जाते हैं, तो इनको ठीक करना होता है। और आज मुझे थोड़ा लग रहा था कि मैं अपना सारा काम जल्दी से ख़त्म कर लूँ, क्योंकि ना दिन बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा था। सुबह से मौसम इतना ज़्यादा ख़राब है कि समझ भी नहीं आ रहा था कि अभी टाइम क्या हो रखा है। ऐसा लग रहा था जैसे अभी सुबह के लगभग 6 से 7 बज रहे होंगे।
तो ऐसे टाइम पे ना बड़ी जल्दबाजी से होती है, ऐसा लगता है कि दिन का पता नहीं चल रहा है और अभी तक मेरा काम भी नहीं ख़त्म नहीं हुआ है। तो बस मैं वही फटाफट से लग गई हूँ सारे काम निपटाने में। और जब भी मुझे जल्दबाजी होती है ना तो मैं अपने किचन से स्टार्ट करती हूँ, क्योंकि किचन में सबसे ज़्यादा सामान फैला होता है, सबसे ज़्यादा सफाई करने लायक वहीं पे होता है। तो मैं सबसे पहले किचन से अपने स्टार्ट करती हूँ। बाकी तो ये जो कपड़े वगैरह हैं ये तो जल्दी हो जाते हैं, इनमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो बस इस रूम को भी मैंने ठीक कर लिया है और यहाँ की बाकी सब कुछ तो सही किया है, बस यही बेडशीट चेंज करनी थी और बाकी यहाँ का सब कुछ ठीक था। तो बेडशीट को मैं चेंज कर दूँगी और इसके बाद फिर ये वाला रूम को सही कर दूँगी और ब्लैंकेट मैं यहीं पे रख दूँगी अभी, क्योंकि बच्चे ना अभी बैठेंगे यहाँ पे पढ़ाई करेंगे या फिर बैठते भी हैं ना तो ओढ़ करके अपना बैठते हैं, तो इसलिए मैंने इसको बेड पे ही रख दिया है वापस से। और अभी बच्चों की छुट्टियाँ हैं तो बच्चे यहीं पे इसी रूम में रहते हैं और जब इस रूम में उनका पूरा दिन बीतता है ना तो थोड़ा सा ज़्यादा गंदा होता है ये वाला रूम, और जब बच्चों की स्कूल होती है ना उस टाइम पे बल्कि इतना ज़्यादा गंदा नहीं होता है। तो चलिए अभी ना फिर मैं ये सारा काम ख़त्म करके फिर मैंने पूरे घर में झाड़ू लगा लिया है और इसके बाद जो कपड़े निकले थे ना इनको भी मैं भिगो के रख दूँगी। और ये सारा काम जब मैं करती हूँ ना इससे पहले मैं पानी गर्म करने के लिए रख देती हूँ, तो ये पानी गर्म हो जाता है तभी फिर मैं सारे कपड़े को भिगो करके मतलब रखती हूँ। तो गुनगुने पानी में भिगोने से ना जल्दी साफ़ हो जाते हैं कपड़े, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। तो कपड़े भी बहुत ज़्यादा नहीं थे, बस एक दो कपड़े वैसे एक्स्ट्रा थे और बाकी अभी जो ये बेडशीट निकली है ये थी, और बहुत ज़्यादा कपड़े नहीं हैं क्योंकि मैं डेली ही हाथ से धुल लेती हूँ कपड़े, तो इतने ज़्यादा नहीं निकल रहे हैं। और मशीन भी इस टाइम पे नहीं लगा रही हूँ क्योंकि धूप बिल्कुल भी नहीं हो रही है और देखने में तो ऐसा लग रहा है कि शायद अभी दो चार दिन धूप नहीं रहेगी, क्योंकि इस टाइम पे ना हमेशा ऐसे ही होता है, लास्ट दिसंबर में थोड़ा ज़्यादा फॉग रहती है। तो अभी बस ये कपड़े सुख सॉरी कपड़े भिगोने के बाद ना यहीं से मैं पानी लेकर के जाऊंगी और थोड़ा सा ना बालकनी की भी सफाई कर देती हूँ। बालकनी में धूप तो है नहीं तो अभी कोई वैसे भी आता जाता नहीं है, तो इसको मैं दो या तीन दिन में धुल देती हूँ। कभी-कभी चार पाँच दिन भी हो जाता है, कभी-कभी कभी-कभी डेली भी धुल देती हूँ जब मेरा मन करता है या फिर जब मुझे लगता है कि आज ये गंदा हो गया है तो फिर मैं धुल देती हूँ बालकनी को। और बस ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको, बस एक बाल्टी पानी डाल दो और फिर झाड़ू से जो है पानी निकाल देती हूँ। तो फटाफट से जो मेरी बालकनी है ना वो भी धुल चुकी है। और इसके बाद फिर पूरे घर में लगा लेते हैं पोछा। और यहाँ पर आप देख ही सकते हैं अन्या का मेरे चल रहा है कुछ ना कुछ, उनका मतलब चलता ही रहता है, कभी नमकीन कभी कुछ। उनका नाश्ता तो हो गया है लेकिन फिर भी बच्चे कुछ ना कुछ ऐसे ही बेड पे बैठ कर के खाते रहते हैं ना, तो ऐसे ही फिर गिर जाता है और जो कपड़े हैं ना वो गंदे हो जाते हैं। और अन्या को मेरे नमकीन बहुत ज़्यादा पसंद है, तो बस अपनी फेवरेट वाली नमकीन लेकर के वो बैठी हुई हैं टीवी देखने के लिए।
और इनका ना वही पूरे टाइम जो है आर्ट क्राफ्ट का चलता रहता है। छुट्टी है ना, इस वजह से वो अपना बिज़ी रहते हैं, तो मुझे भी अच्छा लगता है कि बच्चे थोड़ा सा किसी भी काम में बिज़ी हों अपनी पढ़ाई से रिलेटेड, तो बच्चों को बिज़ी रहना चाहिए। और बस यहाँ पे मैं पोछा लगा रही थी और फ्रिज में से ना पानी काफ़ी ज़्यादा निकल रहा था, इसमें जो बर्फ़ जम जाती है ना, तो उसका मैंने बटन बंद किया था, तो रात भर में काफ़ी ज़्यादा इससे पानी जो है बाहर ही निकल गया है। तो बस इसको मैं साफ़ करूँगी, नहीं तो अगर पानी भरा रहता ना तो बहुत ज़्यादा ठंडक रहती है घर में। वैसे भी घर में इतनी ज़्यादा धूप नहीं आती है, धूप तो भी वैसे भी नहीं है, लेकिन फिर भी ये अगर पानी भरा हुआ होता है ना तो ठंडी और ज़्यादा देख करके लगती है। तो चलिए अभी मेरा सारा काम हो चुका है, घर की साफ़ सफाई हो गई है और इसके बाद फिर मैंने सारा काम अपना कर लिया है, कपड़े वगैरह मैंने धुल लिए हैं, नहा करके फिर मैं आ गई हूँ किचन में। और मैंने बताया ना अन्या को बहुत अभी कुछ ना कुछ उनको चाहिए होता है बीच बीच में खाने के लिए, तो बोल रही थी मम्मा मुझे कुछ दीजिए, कुछ भुना हुआ खाने का मन हो रहा था। तो वही यहाँ पे पीनट मैं रोस्ट कर रही थी और रोस्टेड पीनट ना अच्छे लगते हैं ताज़े ताज़े जब तुरंत के होते हैं। तो वही यहाँ पे मैंने रोस्ट करके रख दिए हैं, तो थोड़े से वो ठंडे हो जाएंगे तो उनका छिलका निकाल के फिर मैं दे दूँ। और जब तक बच्चे अपना पीनट खाएंगे तब तक मैं आ गई थी छत पे सारे कपड़े सुखाने के लिए। तो बस कपड़े ज़्यादा है नहीं, वैसे भी धूप भी इतनी ज़्यादा नहीं है आज, तो बिल्कुल भी नहीं है, आप देख ही रहे होंगे वीडियो में दिख रहा होगा, धूप बिल्कुल भी नहीं हो रखी है, फिर भी कपड़े मुझे छत पे ही सुखाने होते हैं। तो अभी ना टाइम है तो शाम तक थोड़ी बहुत तो सूख ही जाएंगे। तो चलिए अभी कपड़ों का काम भी हो गया है और लगभग इस टाइम तक मेरा सारा काम हो चुका है और बस अभी मुझे लंच बनाना है। तो सारा काम हो चुका है, बस लंच ही बनाना है। और आज मैं जल्दी ही बनाऊंगी, इसलिए मैं बोल रही हूँ, क्योंकि जब बच्चे स्कूल जाते हैं ना तो उस टाइम पे मैं देर से लंच बनाती हूँ, क्योंकि जब बच्चे देर से आते हैं ना तो फिर गर्मा गर्म मैं बना कर के रखती हूँ। लेकिन अभी इनकी छुट्टी है ना तो मैं लंच भी जल्दी ही बना लूँगी। और हस्बैंड अभी आज मेरे अभी नहीं आएंगे, वो शाम को आएंगे, तो इस वजह से हम तीन लोग ही हैं घर पे, तो लंच वगैरह मैं सब कुछ जल्दी ही बना लूँगी। और फिर ये कपड़े वगैरह सुखाने का काम करने के बाद थोड़ा सा बच्चों को भी मुझे पढ़ पढ़ने के लिए बैठाना था, क्योंकि उनका ना ये होता है कि जिस दिन छुट्टी होती है तो अपना टीवी देखते रहते हैं और उनको टीवी के आगे फिर भूल जाता है, थोड़ा सा उनको डांटना होता है मुझे। तो फिर ये है कि बात मेरी सुन लेते हैं क्योंकि वो सुबह से टीवी देख रहे हैं। तो बच्चों को पढ़ने के लिए बैठा दिया है, उनका नहाना वगैरह सब कुछ हो गया है। और फिर मैं आ गई हूँ यहाँ पर कढ़ी चावल बनाने के लिए। तो कढ़ी चावल आज बच्चों का फरमाइश थी कि मम्मी कढ़ी चावल बनाइए, काफ़ी टाइम हो गया आप नहीं बनाए हो। और बच्चों को मेरे ना बूंदी की कढ़ी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बस यहाँ पे मैंने बेसन को घोल करके रख दिया था दस मिनट के लिए।
और इसको इस तरीके से पतला घोल मैंने रखा हुआ था और फिर ये जो करछी होती है ना जिसमें डॉट डॉट बने होते हैं, तो मैं इसी से बूंदी निकालूँगी। और मैं घर की बूंदी से ही अक्सर कढ़ी बनाती हूँ, अच्छी लगती है क्योंकि ये ताज़ी होती है। तो देखिए कुछ इस तरीके से मैंने इस पर घोल डाल दिया है और जो गोल गोल बूंदी होती है ना वो निकल गई है। तो इसके लिए कमेंट भी आया था एक बार मेरे पास कि दी आप बूंदी कैसे बनाते हो घर पे। तो देखिए मैं कुछ इस तरीके से ही बनाती हूँ। इसका जो घोल होता है ना बैटर बेसन का, तो वो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। और इस तरीके से घोल करके आप बहुत अच्छी बूंदी बना सकते हैं। और जब आप दोबारा फिर उस करछी का यूज़ करें ना जिसमें आप बूंदी छान रहे होते हैं, तो उसको फिर धुल लें, इसके बाद फिर दोबारा उसमें आप उस बूंदी को छानें। तो इस तरीके से ना बूंदी गोल गोल से ही बनती है। और अब इसी कढ़ाई में मैं कढ़ी को तड़का लगा दूंगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मेथी दाना, जीरा, राई और हींग लिया है, उससे तड़का लगाया है। और फिर बारीक कटे हुए लहसुन डाल दिए हैं, एक छोटा सा हरी मिर्च बारीक कट करके डाल दिया है और दो लाल मिर्च मैंने डाली है, सूखी वाली लाल मिर्च, थोड़ा सा हींग डाल दिया है। और बस ये सारी चीज़ें जैसे ही थोड़ी सी ब्राउन हो जाएंगी, इसके बाद बेसन और ये छाछ का घोल मैंने बना कर के रखा हुआ था, पतला घोल, तो इसको डाल देंगे, इसी में तड़का लगा देंगे। और वापस से थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे क्योंकि ये फिर अभी पकेगा तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो इस हिसाब से थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे, मतलब इसको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है जब तक ये उबलने ना लगे। जब तक इसमें उबाल आ जाएगा ना तब इसके बाद इसको छोड़ देंगे, वरना फिर ये फटने का डर होता है। तो इस तरीके से मैं इसको लगातार चलाती रहूँगी। और इसके बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी मैंने डाल दिया था। और कढ़ी जब बहुत देर तक उबलेगी तो बहुत अच्छे से पक जाएगी। इसके बाद सबसे लास्ट में इसमें नमक ऐड कर देंगे। तो देखिए मेरी जो कढ़ी है ना बूंदी की बन करके रेडी हो गई है। के सारे काम के साथ साथ में मेरा लंच भी टाइम पे हो गया है और नौ बजे से लगभग बारह बजे तक में मैंने अपना सारा काम जो है ख़त्म कर लिया है। तो इसके बाद हमारा जो खाना खाने के बाद का जो थोड़ा सा टाइम बचता है ना, तो उसमें हम लोग बैठ गए थे और अन्या मेरी बहुत सारी जो मेरी इयरिंग्स रखी हुई थी ना वो निकाल कर के ले आई। तो मुझे ना थोड़ा सा वो डांट भी रही थी कि मम्मा आप ना इतना सारा ख़रीद करके रखे हो और पहनते कभी नहीं हो। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत सारी इयरिंग्स हैं जो कि मैं ख़रीद करके रखती हूँ, लेकिन मुझे ना ख़रीदना अच्छा लगता है, बस मैं इनको पहनती नहीं हूँ।
मुझे याद ही नहीं आता पहनने के लिए, बस मैं इनको ख़रीद करके रखती हूँ। मुझे ख़रीदना बहुत पसंद है, जब भी मैं कहीं जाती हूँ, ख़ास करके ना मेले वगैरह में बहुत अच्छी मिलती है, तो बहुत सारी मैंने कलेक्ट करके रखी हुई है और बस पहना नहीं है कभी भी। एक दो मैंने पहनी है इसमें से, जो बहुत छोटी छोटी है ना वो वाली मैंने पहनी हुई है। ये बड़े वाले जो हैं इनको कभी भी नहीं पहनी मैं, बस ला करके रख दिया जैसे तैसे रखा हुआ था। तो अन्या मुझे ना बोल रही थी मम्मा चलिए आपको ना मैं पहनाती हूँ कैसा लगता है देख करके, मतलब आप पहनिए मैं देखूँगी कैसा लगता है। तो मैं पहन तो नहीं रही थी, लेकिन वो ज़बरदस्ती फिर बोली कि नहीं ले आइए मैं पहनाती हूँ। तो मैंने कहा चलो ठीक है पहनाओ, आ, मैं भी देखती हूँ कैसा लग रहा है। तो ये जो सबसे बड़ा वाला था ना, ये आ, मुझे लग गई है बिटिया रानी पहनाने में, और सच में ये बहुत सुंदर लग रहा था। मुझे आज पता चला क्योंकि मैं इसको आज फर्स्ट टाइम पहनी हूँ, तो आज मुझे पता चला कि ये बहुत ही प्यारी लग रही थी। तो आप लोग भी बताइएगा आपको मेरी इयररिंग्स में कौन सी अच्छी लग रही थी, कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। मुझे अच्छा लग रहा था ये, मैं पहली बार पहनी थी। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी हमारा थोड़ा सा दोपहर का कुछ टाइम ऐसे ही बीतता है, बच्चों की छुट्टी थी तो। और आज आज के इस छोटे से व्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा, और पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.